Bollywood actor Shreyas Talpade को गुरुवार को दिल का दौरा पड़ा था और वो फिलहाल मुंबई के एक अस्पताल में भर्ती हैं। अस्पताल अधिकारी ने कहा कि एक्टर की गुरुवार को एंजियोप्लास्टी हुई थी। वहीं श्रेयस के फैंस एक्टर की तबीयत को लेकर काफी परेशान हैं, उनके जल्द ठीक होने की दुआ कर रहे हैं। ऐसे में अब एक्टर की पत्नी दीप्ति ने इंस्टाग्राम पर एक ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी कर श्रेयस का हेल्थ अपडेट दिया है। श्रेयस तलपड़े की पत्नी दीप्ति ने एक्टर का हेल्थ अपडेट देते हुए इंस्टाग्राम पर एक नोट शेयर किया। दीप्ति ने अपने नोट में लिखा है, डियर फ्रेंड्स एंड मीडिया, मैं हाल ही में अपने पति के हेल्थ रिलेटेड संकट के बाद आप सभी द्वारा की गई चिंता और दुआ करने के लिए आभारी हूँ। मुझे ये बताते हुए राहत महसूस हो रही है कि उनकी हालत अब स्टेबल है और कुछ ही दिनों में उन्हें छुट्टी भी दे दी जाएगी। मेडिकल टीम की एक्सेप्शनल केयर और टाइमली रिस्पॉन्स इस दौरान काफ़ी अहम रहा है और हम उनकी विशेषज्ञता के लिए आभारी हैं। हम अपनी प्राइवेसी के रिस्पेक्ट के लिए रिक्वेस्ट करते हैं क्योंकि उनकी रिकवरी जारी है। आप सभी का सपोर्ट हम दोनों के लिए काफ़ी पॉजिटिव सोर्स रहा है। Warm regards, Tripti Shreyas Talpade. बताया जा रहा है कि श्रेयस तलपड़े को गुरुवार शाम को मुंबई में welcome to the jungle की शूटिंग खत्म करने के बाद दिल का दौरा पड़ा था। दिल का दौरा पड़ने के बाद वो बेहोश हो गए और उन्हें तुरंत मुंबई के एक नामी अस्पताल में ले जाया गया। अस्पताल के अधिकारियों ने पुष्टि की है कि उसी दिन रात दस बजे अस्पताल उनकी एंजियोप्लास्टी की गई थी और ये प्रोसेस सक्सेसफुल रहा है। अस्पताल अधिकारियों के अनुसार श्रेयस की हालत स्थिर है और वो फिलहाल काफ़ी बेहतर हैं। वर्क फ्रंट की बात करें तो श्रेयस तलपड़े जल्द ही welcome to the jungle और कंगना रनौत द्वारा निर्देशित फिल्म इमरजेंसी में नजर आएंगे। कंगना की फिल्म में श्रेयस पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के रोल में नजर आने वाले हैं।